Hi guys welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ mehndi का जो कलर है, जो स्टेन है, वो डार्क किस तरीके से बनाया जाए और डार्क जो कलर है वो किस तरीके से हमारे हाथों पे लाया जाए। डिटेल में वीडियो शेयर करने वाली हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक करा करें और भी अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। निकले में अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पे हम प्रिपरेशन कर रहे हैं रेड mehndi के लिए। अच्छा, मैंने नल mehndi जब अपलोड की थी तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने कहा था कि ये mehndi अर्क होता है। तो हाँ गाइज़, ये mehndi अर्क होता है और इसको डायरेक्टली आप अपने फिंगर टिप पे, हाथों पे, पैरों पे अप्लाई कर सकते हो बहुत ही ईजीली और बहुत अच्छा कलर देता है। बनाने का तरीका भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। अच्छा गाइज़, इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने लेना है गुड़ यानी जगेरी। ये किसी भी बनिया की शॉप पे मिल जाएगा, बहुत ही इजीली मिल जाता है। और अगर आप लोगों के यहाँ नहीं मिल रहा है, मेरे इंडियन व्यूअर्स और को तो बहुत ही इजीली मिल जाएगा, लेकिन जो बाहर के हैं उनको शायद गुड़ ना भी मिले, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप वहाँ से भी जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज़ ये बनिया की शॉप में बहुत ही ईजिली मिल जाता है। तो इसको पतले पतले स्लाइसेस में कट कर लेना है। अच्छा, एक कप के करीब जो है आपने गुड़ लेना है। अच्छा गाइस, यहाँ पे जो है दो कलर के गुड़ आते हैं, एक ब्लैक और ये जो मैं यूज़ कर रही हूँ ब्लैक, जो ब्लैक वाला है वो मुझे मिला नहीं तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आपको मिलता है तो बहुत अच्छी बात है। बनिया की शॉप में बहुत ही इजीली मिल जाता है, लेकिन मेरे पास था नहीं, मुझे मिला नहीं, लेकिन आप लोगों को अगर मिलेगा तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि उससे कलर बहुत अच्छा डार्क आता है। तो यहाँ पे पतले पतले स्लाइसेस में जो है आपको गुड़ को कट करना है। उसके बाद जो है आपने लेना है एक पत्ते का डिब्बा, और ये कोई भी खाली होगा तो उसमें भी आप बना सकते हो बहुत इजीली। मेरे पास ये पड़ा हुआ था तो मैंने इसी को इस्तेमाल किया है, अदरवाइज़ ऐसा ही ले जो आप इसके बाद इसको यूज़ ना करें, इसी चीज़ के लिए आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है इसमें मैंने गुड़ को डाल दिया है। अच्छा गाइस, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगी, red mehndi and black mehndi बनाने में जितनी आसान है उतनी ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। एक दो टाइम की प्रैक्टिस से बहुत ही इजीली आप घर पे बना सकते हो। बस जो मेथड मैं आप लोगों को बता रही हूँ इस मेथड से आपको बनाना है। उसके बाद एक बाउल मैंने स्टील का यहाँ पे ले लिया है और उसको मैंने बराबर से सेंटर में जो है रख दिया है और साइड में जो है गुड़ को रख दिया है। अच्छा गाइस, इससे होगा क्या, जितना भी अर्क जो है हमारा वो हमारा इस बाउल में जमा हो जाएगा। और यहाँ पर मैंने लिया है टी पाउडर यानी चाय पत्ती, और यहाँ पे एक चम्मच के करीब जो है आपको चाय पत्ती लेनी है। अच्छा गाइस, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है ना, यहाँ पे एक चीज़ जो मैं ज़रूर से आप लोगों को बताना चाहूँगी कि अगर आपका गुड़ अच्छा होगा ना तो कलर भी बहुत ही अच्छा और गहरा आएगा और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा। बस ये दो ही इंग्रेडिएंट से जो है हम रेड mehndi बना सकते हैं और काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बना सकते हैं और बहुत ही ईजीली बना सकते हैं। तो ये एक दो बार की जो प्रैक्टिस होती है बस वही है और बहुत ही ईजीली हम इसको बना सकते हैं। उसके बाद जो है इसको हमने रखना है गैस पे, और जो सबसे लो फ्लेम होता है गैस का उसी पे हमने इसको रखना है। अच्छा गाइस, उसके बाद एक पानी से भरा हुआ पतीला जो है हमने इस पर रख देना है। अच्छा, एक और चीज़ जो है ना, गैस का फ्लेम जो है बहुत ज़्यादा लो आपको रखना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखें, अदरवाइज़ ये जो सारे इंग्रेडिएंट है ये जल सकते हैं। और बहुत सारे लोग जब नेल mehndi की वीडियो अपलोड की थी तो ये कह रहे थे कि हमारा जल गया है, तो आप पाँच मिनट के लिए जो है वहीं पर खड़े रहिए, क्योंकि पाँच मिनट ही इसका जो है टाइम है और पाँच मिनट टाइमर लगा के भी आप रख सकते हैं। एंड then उसके बाद जो है आपने गैस का फ्लेम को कर देना है बंद, ठीक है। उसके बाद जो है इसके ऊपर हमने रखनी है एक प्लेट। पाँच मिनट बहुत ज़्यादा इनफ है, मेरा काफ़ी टाइम का एक्सपीरियंस है कि पाँच मिनट में ये बहुत ही इजीली बन जाती है और काफ़ी अच्छी खासी अमाउंट बन जाती है। पाँच मिनट के बाद जो है मैंने गैस को बंद कर दिया था। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है ना, जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद ही इसको ओपन करना है, बिल्कुल भी गर्म में आपने इसको टच नहीं करना है। जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद ही जो है इसको आपने इसको टच करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आप, बहुत ही संभाल के जो है इसमें से अच्छी तरीके से निकालना है और जितना भी जो भी अर्क है वो इसमें इजीली जमा हो चुका है। आप देख सकते हैं जो लिक्विड ही है वो इसमें जमा हो चुका है। अच्छा गाइस, बहुत सारे लोग अब ये भी कहेंगे कि इतने सारे लोगों ने मुझे ये क्वेश्चन किया था कि ये जो पतीला है या फिर ये जो बाउल है ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाता है कि हाँ थोड़ी सी मेहनत है लेकिन ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाता है। लेकिन आप देख सकते हैं बाउल की हालत क्या है। लेकिन आप हमेशा जो है इसी मेथड से बनाइए और इसी एक ही चीज़ के लिए रख सकते हैं। अच्छा गाइस, इसके अंदर जो है थोड़ा सा थोड़ा सा टी पाउडर आ गया था, वो आ जाता है, इसमें कोई इशू नहीं। अगर आप चाहो तो छन्नी की मदद से इसको छान सकते हो और ना चाहो तो डायरेक्टली इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये बहुत ही ईजी है, बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है और बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग रहता है। अक्सर बच्चों को जो है ये mehndi का अर्क लगाया जाता है, क्योंकि सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है ना, बहुत बार मैंने ऐसा देखा है कि आ, बच्चे जो होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा इतना उनमें पेशेंस नहीं होता है कि कौन से जब हम उनको mehndi लगा रहे होते हैं तो वो इतने अच्छे से और शांति से नहीं बैठते हैं। लेकिन बच्चों को जो है बचपन में ये mehndi बिल्कुल अर्क लगाया जाता है और ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत अच्छा कलर देता है, बहुत अच्छा स्टेन देता है। तो आप इस तरीके से इसको बना सकते हैं। अदरवाइज़ आपको छानना है आप छान सकते हो, नहीं तो ऐसा ही रख सकते हो। नेल mehndi भी आप इससे बना सकते हो, बस इसमें मैदे को ऐड करना है, जो मैंने लास्ट प्रीवियस वीडियोस में आप लोगों के साथ शेयर किया है। एक पूरी प्लेलिस्ट मैंने क्रिएट करी है, आप चाहो तो वो भी देख सकते हो। उसमें आपको नेल mehndi, नेल mehndi से बने कोन और फिर और Dark stain mehndi, वो सारी सब कुछ आपको प्लेलिस्ट मिल जाएंगी। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो देखा ना गाइस आपने बनाने में कितनी ज़्यादा आसान है। दोनों ही mehndi जो है बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग इसके रिजल्ट मिलते हैं। अक्सर तो जो है बच्चों को आप इसे बना सकते हो, क्योंकि बच्चे जो है उनमें इतना पेशेंस नहीं होता है, तो उनके लिए आप ये तैयार कर सकते हो। और जो डब्बा है या फिर वो जो भी जिसमें भी हम इसको बनाते हैं वो भी बहुत ईजिली क्लीन हो जाता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है एंड थोड़ी सी मेहनत है, उसके बाद ये क्लीन हो जाता है और आप हमेशा इस तरीके से जो है बना सकते हो। नेल mehndi के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर जो है आप इसको फिंगर टिप के लिए या फिर गोल टिक्की mehndi के लिए भी आप जो है बहुत ईजीली इसके बना के इस्तेमाल कर सकते हो। ये mehndi का अर्क जो है बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। ब्लैक mehndi जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है स्टार्टिंग में ही, तो गाइस अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आप एक बार पैच टेस्ट ज़रूर करें। I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर करना और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। Thanks for watching my video and subscribe us for more videos.